भाई अपने लिए पढ़ लो, बहुत ही कम टाइम बचा है, चार महीने, चार महीने में थोड़ा जा सकता है। सो जितना भी टाइम बचा है उसमें करो और अपने आप को बदलो, क्योंकि नहीं बदलोगे तो कुछ भी नहीं होने वाला है। ये जो संडे सैटरडे है उसको पार्टी घूमने में या फिर दोस्तों के साथ मत गवाओ। मैंने लास्ट वीडियो में बताया कि प्रीवियस ईयर पेपर जो है रहेगा आपका श्री कृष्णा बन के आपका हमेशा साथ देने वाले, आपका सारथी रहेगा, है ना। सो उस पर ध्यान दो, उसका रिविजन करो, बहुत सारे क्वेश्चंस लगाओ सैटरडे संडे को। तो क्या हाल है बच्चों, सब बढ़िया। सो आज हम लोग डिस्कस करने वाले tips and tricks regarding NATA and JEE mains paper two. अब देखो लगभग सिर्फ चार महीने हमारे हाथ में ऑन हैंड हमारे पास चार महीने JEE mains paper two की प्रिपरेशन के लिए, वो भी हमारा फर्स्ट अटेम्प्ट। और फर्स्ट अटेम्प्ट जो रहता है, पहला इम्तिहान सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है बच्चों के लिए। मैं जानता हूँ कि अभी बहुत सारे बच्चों ने जस्ट प्रिपरेशन स्टार्ट कर रखी है, या फिर ऐसा कोई बच्चा होगा जो दो साल से मेहनत कर रहा है, पिछले एक साल से मेहनत कर रहा है और हर दिन अपने आप को बेस्ट बनाने की कोशिश कर रहा है, बट कुछ डायरेक्शंस की ज़रूरत होती है, कुछ डायरेक्शंस की ज़रूरत होती है जिससे बच्चों को थोड़ा और बूस्ट मिलता है। सो, आज हम लोग इस वीडियो में कुछ ऐसे इंपॉर्टेंट टेक्निक्स या फिर हम लोग कह सकते हैं ऐसे कुछ tips and tricks के बारे में बात करेंगे जिससे आपके एग्जाम, आपकी प्रिपरेशन को थोड़ा सा और ज़्यादा बूस्ट मिलेगा। अगर आप टू एक्स कर रहे हो तो ये एट एक्स तक आपको पहुंचाएगा। तो सबसे पहले इंपॉर्टेंट ट्रिक जो होती है वो है understanding the syllabus and analysing it. तो सबसे चीज़ तो सबसे इंपॉर्टेंट कि जब भी आप कोई एग्जाम के लिए प्रिपरेशन करते हो तो आपको उस एग्जाम के बारे में सब कुछ पता रहना होना चाहिए। वो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है कि भाई जिस रास्ते आप निकले हो वो रास्ता अगर आपको पता ही नहीं है, वो मंजिल ही नहीं पता है कि आपको जाना कहाँ पे है, तो आप पहुंचोगे कैसे। सो, उसी तरह आपको जब किसी एग्जाम की प्रिपरेशन कर रहे हैं, अगर आप JEE mains paper two या फिर नाटा की प्रिपरेशन कर रहे हो, सो आपको उसके बारे में एक एक चीज़ पता होनी चाहिए कि साल में कितने अटेम्प्ट होते हैं, किस टाइप की एग्जाम होती है, कौन कंडक्ट करवाता है और साथ साथ कितने मार्क्स की होती है, इसका सिलेबस क्या है, PEPER PATTERN क्या है, कौन से साल में लास्ट कितने साल पहले इसका PEPER PATTERN या फिर सिलेबस चेंज हुआ था, कुछ नए एड ऑन टॉपिक्स जो ऐड हुए अभी JEE mains paper two में या फिर नाटा में, वो कितने साल हो गए जो ऐड हुए, किस टाइप के क्वेश्चंस पूछे जा रहे हैं, कहाँ से रेफरेंस हम लोग ले सकते हैं, ये सारी चीज़ें, ये सारी चीज़ें आपको पता करनी पड़ेगी। ये सारी चीज़ें मैं आपको एक नॉर्मल बताऊँ तो हम लोग ने ऑलरेडी बहुत ही ज़्यादा डिटेल्ड वीडियो बनाई है JEE mains paper two के ऊपर। तो अगर आप एक बार वो वीडियो देख लेते हो तो आपका ये जो मैं बोल रहा हूँ ना, ये सारा पहला जो पार्ट है एनालिसिस, एनालिसिस वाला, वो पहला कवर होने वाला है। पॉइंट नंबर टू, अब सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है कि जब भी आप किसी एग्जाम की प्रिपरेशन कर रहे हो सो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है कि हम लोग स्टार्ट कहाँ से करें, राइट। अब ये स्टार्ट जो होता है, आ, एक तो जो बच्चा होता है क्लासेस लगा लेता है क्योंकि उसको अगर समझ में आता है कि मुझे डायरेक्शन किस डायरेक्शन में आना है या फिर मैं स्टार्ट कहाँ से करूँ, क्योंकि सिलेबस इतना बड़ा है, लेंदी है और इतने सारे टॉपिक्स है, तो मैं स्टार्ट कहाँ से करूँ, मैं पढ़ूँ कहाँ से, ये समझ में नहीं आता। तो बच्चा दो चीज़ें चुनता है, एक तो पहला आपका क्लासेस, दूसरा कि ऑनलाइन वीडियोज़ या फिर अपने हिसाब से कहीं से भी प्रिपरेशन कर देता है। बट ये सही तरीका नहीं है, मैं अगर आपको सच्ची बताऊँ तो ये सही तरीका नहीं है। सही तरीका क्या है? सही तरीका ये है कि अभी हम लोग क्लासेस वाला थोड़ा ऑप्शन दूर रखते हैं, बट पहले हम लोग जो रखते हैं हमारा पहला प्रायोरिटी है सेल्फ स्टडी से, कि अगर सेल्फ स्टडी भी कर रहा है तो उसको सबसे पहले कौन सा सब्जेक्ट और कौन सा टॉपिक रखना चाहिए। देखो JEE mains paper 2 में हमारे तीन जो पे, आ, होते हैं सब्जेक्ट, वो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट पहला है हमारा एप्टीट्यूड, क्योंकि सबसे ज़्यादा स्कोरिंग होता है। दूसरा हमारा मैथ्स और थर्ड है हमारा ड्राइंग। ड्राइंग ऑलमोस्ट लोगों की अच्छी होती है, है ना, क्योंकि इस फील्ड में आने वाले बच्चों की आ, मैं कहता हूँ कि सिक्सटी टू सेवेंटी परसेंट बच्चों की ड्राइंग अच्छी होती है, थर्टी परसेंट बच्चों की ड्राइंग जो है ठीक ठाक होती है। बट हाँ, अगर आप अभी भी चार महीने अगर अच्छी प्रैक्टिस करो तो काफ़ी अच्छा तगड़ा परफॉर्म कर सकते हो एग्जाम में। अब हम लोग मैथ्स के बारे में बात करते हैं। मैथ्स रैंकिंग बढ़ाता है, बट हाँ बहुत सारे बच्चों की रैंकिंग घसराता भी अगर आप तुक्का मार के आए तो। सो एप्टीट्यूड पे ज़्यादा फोकस करो स्टार्टिंग में, जब आप इनिशियल पीरियड में जब प्रिपरेशन कर रहे हो JEE mains paper 2 की या फिर नाटा की, तो नाटा का भी एप्टीट्यूड पोर्शन ही रहेगा क्योंकि वहाँ का मैथ्स बहुत ज़्यादा ईजी है। सो एप्टीट्यूड में जब आप JEE mains paper 2 के जब जाओगे तो सबसे पहले आपको चालू करना चाहिए क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड से ज़्यादा फोकस करना चाहिए आपको आर्किटेक्चर थियरी वाले क्वेश्चंस पे। अब ऐसा क्यों? क्योंकि ये जो पोर्शन है काफ़ी ज़्यादा लेंदी है, क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड मार्क्स बहुत ज़्यादा देता है। सो हम लोग उसको इस तरीके से बैलेंस कर सकते हैं कि हम लोग वीकली जो है चलते हैं, अगर हम लोग नाटा या फिर JEE मेंस की प्रिपरेशन को दिन के चार घंटे भी दे रहे हैं, कितने? चार घंटे। अब रेगुलर अब जो चार महीने बचे उसमें आपको अगर आप चार घंटे भी देते हो <coughs> सो उसमें स्टेप नंबर वन आपने एप्टीट्यूड चालू रखना है। एप्टीट्यूड में आपको आर्किटेक्चर थियरी वाले सब्जेक्ट जो है चालू करने हैं। अब आप उसमें से कुछ भी चुन सकते हो, आप हिस्ट्री ऑफ आर्किटेक्चर चुन सकते हो, प्रिंसिपल ऑफ डिजाइन चुन सकते हो, एंड ब्ला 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 जो भी है बहुत सारे टॉपिक्स हमारे हैं, right. UNESCO, world famous temple, architects and their books, famous architects, famous monuments in India, famous monuments in foreign country मतलब आउट वर्ल्ड, तो इस तरीके से डैम, रिवर, ये सारी चीज़ें। आपको चार घंटे में से एक घंटा तो आर्किटेक्चर थियरी पे देना है, सेकेंड आवर आपको देना है क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड के तरफ, जो बेसिकली हमारे पेपर फोल्डिंग वाले क्वेश्चंस होते हैं, राइट, है ना, एलिवेशंस वाले क्वेश्चंस होते हैं, <coughs> उस पर आपको फोकस करना है। तो आपका पैरेलली दोनों चीज़ कवर हो रही है, क्योंकि एप्टीट्यूड के अंदर भी दो पार्ट है ना, क्वांटिटेटिव और हमारा आर्किटेक्चर थियरी। उसके बाद आपके पास और दो घंटे बचते हैं, दो घंटे में आपको प्रॉपर एक घंटा सिर्फ मैथ्स को देना है, ज़्यादा नहीं देना है, क्योंकि मैं बता रहा हूँ कि बच्चों को बहुत तकलीफ होती है बाद में। बच्चे एक तो टाइम भी नहीं देते और टाइम देते भी है तो इतना दे देते हैं कि बाकी चीज़ें छूट जाती है। तो सिर्फ प्रॉपर हर दिन का एक घंटा दो, जिसमें आपकी क्वेश्चन प्रैक्टिस, थियरी ज़्यादा मैथ्स में होती नहीं है, कंसेप्ट समझो और क्वेश्चन प्रैक्टिस लगाओ, बचा एक घंटा ड्राइंग करो। तो इस तरीके से अगर आप फॉर्मेट से चलोगे तो दो महीने में आप बहुत अच्छी पोजीशन में रहोगे और फिर उसके बाद आप टाइम सब्जेक्ट्स के हिसाब से फ्लक्चुएट कर सकते हो। तब तक आपका एप्टीट्यूड खत्म हो रुका हो रखा होगा, तो आपको सिर्फ वीकली, मुझे लगता है कि अगर आप वीकली तीन दिन भी देते हो सिर्फ एप्टीट्यूड को, तो बाकी आप मैथ्स को दे सकते हो और ड्राइंग में और परफेक्शन लाने के लिए दे सकते हो। तो ये हमारा पॉइंट नंबर टू है। सो इस तरीके से आप अपनी प्रिपरेशन कर सकते हो। बट तभी बहुत बच्चे ज़्यादा कंफ्यूज होते हैं रिगार्डिंग JEE mains paper two या फिर नाटा को सबसे ज़्यादा, नाटा में तो सबसे ज़्यादा कंफ्यूज होते हैं कि सर प्रिपरेशन इतना सारा सिलेबस है मैं कैसे करूँ, मुझे नोट्स कहाँ से मिलेगी। अब ये जो बच्चे वो कहीं ना मतलब जुगाड़ू टाइप से ही पढ़ाई करते, कुछ बच्चे सक्सेसफुल हो जाते हैं बट रेट बहुत बच्चों की कम है। सो मोस्ट ऑफ द बच्चे क्लासेस ज्वाइन करते हैं और बहुत सारे स्टेट्स सिटीज़ में क्लासेस भी नहीं है, और है भी तो जेन्युइन क्लासेस नहीं है, मतलब जो अच्छा पढ़ा पाए, जो N I T S P A में पहुंचा पाए। सो या एक मैं आपको ऑप्शन बता सकता हूँ Design Daily बेसिकली, जो इंडिया में लास्ट पिछले चार साल से बेहतरीन से बेहतरीन रिजल्ट दे रही है। और जो हमारा क्लासेस होने वाला है वो हमारा वन अक्टूबर से चालू क्लास होने वाला है। सो आप वो जो क्लास है वो आप क्लासेस ज्वाइन कर सकते हो। वो क्लासेस के लिए बस आपको करना है खुद को रजिस्टर करना है और साथ ही साथ आपको हमारे टीम की तरफ से कॉल आएगा या फिर आपको मेल आएगा। सो आपको बस उनको रिस्पॉन्स करना है। और साथ ही साथ अगर आप चाहते हो कि आपको बेस्ट इंडिया का कॉलेज चाहिए या फिर आपको अच्छी रैंकिंग चाहिए, सो Design Daily से अच्छा प्लेटफॉर्म आपको कहीं नहीं मिलेगा, क्योंकि आप बहुत ही मिनिमम फीस है, इंडिया की बेस्ट फैकल्टी है, आपको रेगुलर study material प्रोवाइड किया जाएगा और ये सारी चीज़ें। सो अगर आप सही में चाहते हो कि आपको अपने सपनों का कॉलेज चाहिए, सपनों की रैंकिंग चाहिए, so Design Daily will always there for you. और हाँ, ये आपकी पूरी हेल्प करेगा। टॉपिक नंबर थ्री, जिसको मैं कहता हूँ रिवीजन सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, है ना। ये हमारा थर्ड पॉइंट रहेगा रिवीजन, क्योंकि पूरे एग्जाम के थ्रू बच्चा पूरा पढ़ लेता है ना, समझ रहे हो, मतलब इतना सारा नॉलेज है, उसने सब पढ़ लिया, उसने सब गेन कर लिया, बट एक टाइम के बाद वो सारी चीज़ें रिकॉल नहीं होती बिकॉज लैक ऑफ रिवीजन की वजह से रिकॉल नहीं होता। इन, इंसान का दिमाग, देखो कुछ कुछ बच्चे जो है एक बार पढ़ लेते हैं हमेशा याद रहता है, वो बहुत ही रेयर है, बट हमेशा याद रहना हर बच्चे की के साथ ज़रूरी नहीं है। सो आपको रिवीजन करनी पड़ेगी। और सैटरडे संडे जो है वो सबसे बेस्ट टाइम होने वाला है अभी, जब आपकी ट्वेल्थ की एग्जाम की, की भी प्रिपरेशन आपके साथ में पैरेलली चल रही होगी। सो अभी आपको क्या करना है, बेसिकली आपको ध्यान देना है आपकी प्रिपरेशन पे कि आप अपने आप को बैलेंस आउट कैसे कर सकते हो, क्योंकि देखो रिवीजन सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट पार्ट रखता है while preparing for any entrance exam. और JEE mains paper एक ऐसी एंट्रेंस एग्जाम है जो आपको बहुत ही अच्छा, मैं अभी भी बता रहा हूँ कि बहुत ज़्यादा अच्छा कॉलेज दिला सकता है। एंड बिलीव मी, जो एस पी ए और एन आई टी अगर आपको नहीं पता होगा तो ये ऑलमोस्ट आई I T के लेवल के, जैसे आई I T में इंजीनियरिंग जिस लेवल की होती है उस लेवल के ये आर्किटेक्चर के कॉलेज है। सो गाइज मैं लिटरली सही बताऊँ कि भाई अपने लिए पढ़ लो, बहुत ही कम टाइम बचा है, चार महीने, चार महीने में थोड़ा जा सकता है। सो जितना भी टाइम बचा है उसमें करो और अपने आप को बदलो, क्योंकि नहीं बदलोगे तो कुछ भी नहीं होने वाला है। ये जो संडे सैटरडे है उसको पार्टी घूमने में या फिर दोस्तों के साथ मत गवाओ। मैंने लास्ट वीडियो में बताया कि प्रीवियस ईयर पेपर जो है रहेगा आपका श्री कृष्णा बन के आपका हमेशा साथ देने वाले, आपका सारथी रहेगा, है ना। सो उस पर ध्यान दो, उसका रिविजन करो।
बहुत सारे क्वेश्चंस लगाओ सैटरडे संडे को, और अगर नहीं समझ में आता है सो मुझे पूछो। टेलीग्राम चैनल पे आपको उतनी अनुमति है, मैंने उतना एक्सेस देख रखा है कि अगर आपको कोई भी डाउट रहता है तो आप डायरेक्ट मुझे पूछ सकते हो। मेरी टीम, अगर मैं नहीं रिप्लाई दे पाया तो वहाँ पे मेरी टीम अवेलेबल रहती है, आप तक रीच आउट करेगी और आपको ज़रूर हेल्प करेगी। आपको कोई भी डाउट रहेगा, अगर वो चैट के थ्रू नहीं पॉसिबल हो पा रहा है तो हम लोग एक कॉल मीटिंग भी अरेंज करेंगे, जिससे आपका जो भी डाउट है रिगार्डिंग स्टडी वो भी हम लोग सॉल्व करेंगे। सो आई गेस इतनी चीज़ें अगर आप कर लेते हो सो मुझे नहीं लगता कि कहीं पर भी आपकी प्रिपरेशन कम पड़ेगी regarding JEE mains paper 2। सो अगर सही में चाहते हो कि भाई अपने माँ बाप के पैसे बचाना चाहते हो, खुद का टाइम बचाना चाहते हो, खुद की वैल्यू बढ़ाना चाहते हो, इतिहास रचना चाहते हो, तो आज से जो 4 महीने हैं बदलो अपने आप को, 4 महीने लगा दो पूरे। जबकि ऐसा है कि बहुत ज़्यादा भी जितने जो बेसिकली JEE mains paper 1 वाले बच्चों को बहुत ज़्यादा मेहनत करनी पड़ती है, उसके कंपेरेटिव में देखो कंपेयर नहीं करना चाहिए, बट उसके कंपेयर में आपको उतनी भी मेहनत नहीं करनी है, बस हर दिन मेहनत करनी है, कंसिस्टेंसी रखनी पड़ेगी और उस स्पीड से काम करना पड़ेगा और रोज करना पड़ेगा, सेक्रीफाइसेस करने पड़ेंगे, मटेरियलिस्टिक वर्ल्ड को छोड़ना पड़ेगा, रियलिटी में आना पड़ेगा कि बॉस अगर मैं अच्छे कॉलेज में नहीं गया तो आज मैं जिन दोस्तों के साथ घूम रहा हूँ वो दोस्त भी चले जाएंगे, अपने अपने जगह पे प्लेस हो जाएंगे। क्योंकि ऐसा है ना बॉस कि आर्किटेक्चर में आने के बाद इंसान बहुत ज़्यादा वर्कहॉलिक हो जाता है, लाइक, और धीरे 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 ना लोग छूटने लग जाते हैं। सो ये जो दोस्त है वो भी छूट जाएंगे, गारंटी है। तो अभी से इतना खुद को वर्कहॉलिक कर लो कि तब उस चीज़ की आदत हो जाए कि तुम खुद में ही खोए रहो। एक आर्टिस्ट, एक डिज़ाइनर जो रहता है उस पर्सपेक्टिव में सोचो, उसके अलावा कुछ भी मत सोचो, क्योंकि 5 साल अच्छे कॉलेज में बिताओगे तो अच्छी लाइफ बनेगी आगे, है ना, अच्छा पैकेज मिलेगा, अच्छी जॉब अपॉर्चुनिटीज होगी। बेकार से कॉलेज में आओगे तो कोई पूछेगा भी नहीं। सो जो 4 महीने वो लगाओ, मेहनत करो, और टिप्स एंड ट्रिप्स हम लोग लाते रहेंगे। और इसके बाद जो टिप्स एंड ट्रिक्स रहेगी वो रिगार्डिंग क्वेश्चंस वगैरह रहेगी, जहाँ पे हम लोग बात करेंगे कि कैसे हम लोग किस क्वेश्चंस को, खासकर क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड के जो क्वेश्चंस आते हैं उसमें ट्रिक्स एंड टिप्स हम लोग आ, लाने की कोशिश करेंगे, क्योंकि आर्किटेक्चर थियरी में तो कुछ ट्रिक्स एंड टिप्स होती नहीं है, बट हम लोग क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड में बहुत ऐसी चीज़ होती है जहाँ पे हम लोग ईजी वे मेथड से सॉल्व कर सकते हैं क्वेश्चंस को। सो हम लोग आने वाले वीडियोस में उस पर भी डिस्कस करेंगे। सो तब तक आप अपनी प्रिपरेशन शुरू रखो, बहुत मेहनत करो। कुछ लगता है तो मुझे टेलीग्राम या फिर इंस्टाग्राम पे हमें डीएम कर सकते हो, मैसेज कर सकते हो, बिल्कुल हेल्प होगी। बस आप पढ़ाई करो, इतना ही मेरा कहना है। सो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक बेस्ट ऑफ लक। और आगे जो भी अपडेट रहेगी हम लोग हम आपको देते रहेंगे रिगार्डिंग JEE mains paper 2 और नाटा भी। सो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक so this was Veer Kosre and team signing off.